शिवसेना जिंदाबाद धनुष्यबाण जिंदाबाद।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद आपके साथ मैं दीपिका। तो झारखंड चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, झारखंड में 11 बजे तक की वोट प्रतिशत पर नजर डालते हैं तो उनतीस दशमलव तीन एक प्रतिशत टर्नआउट हुआ। पहले चरण में तिरतालीस सीटों पर वोटिंग की जो प्रक्रिया है शाम तक जारी रहेगी। चुनावी मैदान में hemant soren के छह मंत्री झारखंड विधानसभा चुनाव के फर्स्ट फेज में 15 जिलों की तिरतालीस सीटों पर वोटिंग इस वक्त चल रही है। सुबह सात बजे से ये वोटिंग की प्रक्रिया जारी है जो शाम को चार बजे तक चलेगी। इसमें एक दशमलव तीन सात करोड़ वोटर्स शामिल हैं। फर्स्ट फेज के तिरतालीस में से चौदह सीटें कोल्हान, तेरह सीटें दक्षिणी छोटापुर नागपुर, नौ सीटें पलामू और सात सीटें उत्तरी छोटा नागपुर डिवीजन की है। चुनाव आयोग के मुताबिक पहले फेज में छह सौ तिरासी कैंडिडेट्स मैदान में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। पीयूष हमारे सहयोगी इस वक्त पूरी खबर पर नजर बनाए हुए हैं। पीयूष, टर्नआउट आ गया है 11 बजे तक का और इसको लेकर लगता है कि वोटिंग की प्रक्रिया भी ठीक-ठाक ही चल रही है। फिलहाल क्या कुछ आप और देख पा रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल वोटिंग की प्रक्रिया बहुत ही सुचारू रूप से चल रही है और जिस तरह से अभी तक के वोट परसेंटेज हैं 11 बजे तक के, उन वोट परसेंटेज को देखिए तो निश्चित तौर पर ये लग रहा है कि वोटिंग परसेंटेज जो है वो 60% के आसपास या उससे अधिक भी हो सकता है। लेकिन सवाल यहाँ पर सबसे बड़ा है कि वोटिंग परसेंटेज बढ़ने पर नुकसान किसका होता हुआ दिखाई पड़ेगा। अगर हम 2019 के आंकड़ों पर नजर डालते हैं तो ये गढ़ jmm, कांग्रेस और rjd गठबंधन का गढ़ कहा जाता है। अब सेंधमारी की स्थिति जो अभी पहले मेरी बात हो रही थी, वहां पर क्या भारतीय जनता पार्टी जिन सेंटिमेंट्स का सहारा लेकर वहां पर खड़ी हो रही है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास आदिवासी वोटर्स को अपनी ओर रखने के लिए आदिवासी खेमे के बड़े चेहरे या बड़े नेता के तौर पर अगर आप देखिए तो बाबूलाल मरांडी का नाम आता है, जो इस वक्त मौजूदा वक्त में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के पद पर हैं। दूसरा जो वहां पर सबसे बड़ा चेहरा अर्जुन मुंडा का चेहरा है। दोनों मुख्यमंत्री रह चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी से मुख्यमंत्री रह चुके हैं और चूंकि अर्जुन मुंडा तो अभी हाल का ही चुनाव, लोकसभा का चुनाव वो भी लॉस कर चुके हैं, हार चुके हैं, तो कुल मिलाकर आदिवासी जो चेहरा भारतीय जनता पार्टी का है उस चेहरे को लोकसभा इलेक्शन में कहीं ना कहीं एक डेंट लगा है। अब सवाल यह है कि क्या आदिवासी खेमे के वोटर्स को रिझाने में भारतीय जनता पार्टी कामयाब हो पा रही है। चंपई सोरेन जो jmm के साथ में थे, मुख्यमंत्री थे, hemant soren के जेल जाने के बाद उन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया था, वो भारतीय जनता पार्टी के पास आ चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी के खेमे में हैं। तो और चंपई सोरेन भी इन तिरालीस सीटों में उम्मीदवार के तौर पर हैं, वो भी उम्मीदवारी अपनी यहाँ पर ठोक कर चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म।
पाँच से छह सीटें ऐसी हैं जिन पर कहा जा रहा है चंपई सोरेन का सीधा प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे में अगर चंपई सोरेन का उन सीटों पर सीधा प्रभाव पड़ता है और 25 सीटों के ही आंकड़े को अगर हम लेके आगे बढ़ते हैं कि jmm, कांग्रेस और rjd की जो 25 सीटें थी वो आंकड़े इनके फाइनल आंकड़े रहेंगे, 25 के इर्द गिर्द ही आएंगे।
हम्म।
तो अगर 6 सीटों पर उनको नुकसान होता है तो जाहिर सी बात है ये आंकड़ा 20 से नीचे भी आ सकता है। और 6 सीटों का वो फायदा अगर भारतीय जनता पार्टी के पास आता है तो भारतीय जनता पार्टी जो 13 सीटों पर थी वो बढ़कर उन्नीस या बीस के आसपास आ सकती है, यानी यहां पर जो टक्कर है वो कांटे की आ सकती है।
हम्म।
लेकिन इसके लिए जरूरी है कि उस सेंटिमेंट को भारतीय जनता पार्टी ने पूरी तरह से भुनाया हो। दूसरा सबसे बड़ा है कि hemant soren का जेल जाना, hemant soren द्वारा तमाम योजनाएं जो महिलाओं को लेकर तमाम योजनाएं थी उन योजनाओं को चलाना और किस तरह से उन्होंने क्या अपने उन सेंटिमेंट्स को अगर उन्होंने अपनी ओर आकर्षित कर रखा होगा तो निश्चित तौर पर जो सीटें उन्नीस में रही हैं।
जाहिर सी बात है पीयूष, यही एक बड़ी वजह है। बिल्कुल। देखिए, जाहिर सी बात है पीयूष, पीयूष जरा रुकिए, यहाँ पे साफ तौर पर यह भी जरूरी है, jmm की हम बात कर रहे हैं तो jmm की छवि को कहीं ना कहीं एक डेंट जरूर लगा है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता जेल जाने से। दूसरी बड़ी जो झटका लगा, बड़ा झटका था, वो चंपई सोरेन के जाने से लगा, जिसमें ये एक मैसेज bjp ने कन्वे करने की कोशिश की कि आदिवासियों के फेवर में jmm नहीं है या फिर कांग्रेस या अन्य पार्टियां नहीं है। तीसरी बड़ी बात यह भी कि यदि पहले फेज का हम जिक्र करते हैं, जिस फेज में इलेक्शन चल रहे हैं, 43 सीटें, ये 43 सीटें, ये पहला फेज बहुत हद तक निर्धारित करता है कि जिसके फेवर में भी जाएगा सरकार उसकी बनेगी, क्योंकि चार वक्त के जो रिजल्ट हैं वो इस बात की तस्दीक करते हैं।
बिल्कुल चार वक्त के रिजल्ट इस बात से तस्दीक करते हैं हैं। और दूसरा सबसे बड़ा है कि दीपिका, यहाँ पर ये गढ़ जो है वो jmm का गढ़ कहा जाता है और ऐसे में आपको किसी के गढ़ में जाकर, किसी के घर में जाकर और वहां पर उसको डिफीट करना हो, उसको वहां पर बैक पर रखना हो, ये आपके लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है। दूसरी तरफ पूरा विपक्ष एक साथ लामबंद होकर चुनाव लड़ रहा है। एनडीए में अगर हम देखें, एनडीए के गुट आजसू को देख लें, क्या स्थिति आजसू की इसके पहले थी वहां पर, क्या स्थितियां अभी आगे भविष्य में रहेंगी वहां पर, तमाम ऐसी बातें हैं। और क्या कितने वोटों को कन्वर्ट कर पाएंगे, क्योंकि ये जो पूरा इलाका है वो कहीं कहा जाता है आदिवासी पोल बेल्ट है और ऐसे में आदिवासी पोल बेल्ट में कहीं ना कहीं jmm की पकड़ जो है वो रूट तक बहुत मजबूत है। अब उस पकड़ को कितना ढीला कर पा रहे हैं चंपई सोरेन, चंपई सोरेन के जिन सीटों पर प्रभाव है उन सीटों को क्या चंपई सोरेन भारतीय जनता पार्टी के लिए कन्वर्ट कर पा रहे हैं? ये तमाम चीजें हैं, तमाम पहलू है। और जनता चूंकि उसने सभी कड़ियों को देखा है, उसने भारतीय जनता पार्टी का भी शासन देखा है, उसने गठबंधन की सरकारों का भी शासन वहां पर देखा है, तमाम ऐसे वो आरोपियों को देखा है। मधु कोड़ा की बात की जाए, आज मधु कोड़ा की पत्नी कहाँ है? आज मधु कोड़ा की पत्नी भारतीय जनता पार्टी में है। तो तमाम ऐसे आरोप प्रत्यारोप के दौर एक दूसरे के ऊपर झारखंड में लगे रहे हैं। बाबूलाल मरांडी आज भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं। एक समय वो अपनी पार्टी बनाकर पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में खुद चुनाव मैदान में ताल ठोंक रहे थे, उसके पहले भारतीय जनता पार्टी से नाराज होकर हो गए थे। तमाम ऐसी चीजें हैं। अब सवाल यहां पर है कि जनता का सेंटिमेंट किधर जाता है?
देखिए, जनता का सेंटिमेंट तो जाएगा जिस ओर वो देखने वाली बात होगी, लेकिन जैसा कि आपने कहा कि ये तमाम गढ़ जो हैं वो jmm के गढ़ कहे गए हैं और इस पे कहीं ना कहीं bjp सेंध लगाने की कोशिश कर रही है।
क्या जनता का सेंटिमेंट उस तरफ जाता है जिस सेंटिमेंट को
देखिए, एक दिन पहले कल की हम बात करते हैं किस तरीके से छापामार कार्रवाई हुई और बड़ी संख्या में, बड़ी संख्या में हम कह सकते हैं दस्तावेज बरामद हुए घुसपैठियों के। इसको एक मुद्दा bjp लगातार बना रही है। दूसरी बात bjp कह रही है कि आप मुसलमान आरक्षण की बात कर रहे हैं जबकि आदिवासियों के आरक्षण को यहाँ पर खत्म करने की बात या फिर उसको कम करने की बात की जा रही है। ये जो कोर मुद्दे हैं, यहाँ से जुड़े मुद्दे हैं, bjp इनको हवा दे रही है। तो क्या वाकई ये मुद्दे कारगर होंगे, क्या लगता है?
देखिए बिल्कुल ये मुद्दे कहीं ना कहीं आदिवासी सेंटिमेंट को कार, के तरफ झुकाव जरूर बढ़ाते हैं, लेकिन सवाल वही आके घूमता है, क्योंकि अगर मैं कहूं घुसपैठ की समस्या या कन्वर्जन की समस्या तो वो आज की नहीं है झारखंड में, ये बहुत पुरानी है। किसी समय ईसाई मिशनरीज का यहाँ पर बड़ा बोलबाला था, उनके तरफ से कन्वर्जन चल रहा था, तब तमाम ऐसी योजनाएं, तमाम ऐसे प्रकल्प विश्व हिंदू परिषद से लेके संघ तक ने यहाँ पर चलाए थे। तो कहीं ना कहीं आदिवासी सेंटिमेंट्स को हर एक ने जोर दिया है, लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि आदिवासी भी जो हैं वो भी इस तरफ देख रहे हैं कि किस सरकार में उनको सहूलियतें रही हैं, किधर उनको फायदा मिला है। और अगर रही बात भ्रष्टाचार की, तो भारतीय जनता पार्टी हो, jmm हो, कांग्रेस हो, तमाम ऐसे दागदार नेता हैं वो दोनों तरफ मौजूद हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया पीयूष तमाम जानकारी लेने के लिए आपको। फिलहाल देखिए आगे भी हम जुड़ेंगे पीयूष से और देखिए 10 राज्यों की इकतीस सीटों पर उपचुनाव के लिए 10 राज्यों में मतदान की प्रतिक्रिया और प्रक्रिया इस वक्त जारी है। राजस्थान का जिक्र करते हैं, सात सीटों पर उपचुनाव में पश्चिम बंगाल की छह सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, एमपी की दो सीटों पर, गुजरात की एक सीट पर चुनाव है। इस बीच प्रतिक्रिया क्या कुछ आ रही है, जरा वह भी आपको दिखाते हैं।
जो पोलिंग हो रहे हैं, उस पोलिंग स्टेशनों पर जो जनता का रुझान है, उससे यह साफ साबित हो रहा है कि 43 सीटों पे भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह उखड़ चुकी है। क्योंकि झारखंड की जनता काफी संजीदा है और झारखंड की जनता यह नहीं चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी को हम यहां से जितवा करके झारखंड को मणिपुर बना दें। क्योंकि जिस प्रकार प्रयास भाजपा का लगातार इस राज्य में बटोगे तो कटोगे जैसे नारों के साथ चल रहा है, तो ये लगता है कि भाजपा इस राज्य को मणिपुर बना करके वोटों का ध्रुवीकरण करना चाहती है। लेकिन जनता की यह पोलिंग स्टेशनों पर भीड़, उनका रुझान साफ साबित कर दिया कि इस राज्य में सिर्फ महागठबंधन रहेगी, भारतीय जनता पार्टी नहीं रहेगी।
कोल्हान में चौदह के चौदह सीट अब भाजपा के, भाजपा ही जीतेगा। चौदह के चौदह भाजपा गठबंधन जो है ना, उसी का जीत है, विजय है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। देखिए मुद्दा तो ही है।
लाडकी बहीण माझी लाडका युवा सगळ्यांपुढे आपुला शेतकरी हवा.
शिवसेना जिंदाबाद, धनुष्यबाण जिंदाबाद, शिवसेना जिंदाबाद, धनुष्यबाण जिंदाबाद, शिवसेना जिंदाबाद, धनुष्यबाण जिंदाबाद।